हेलो एवरीवन, मैं हूं JAYESH RAJGOR और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो है बहुत ही खास, क्योंकि आज का वीडियो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा जो डिमांड आ रही थी पोल के जरिए, जो हमने पिछले दिनों कम्युनिटी टैब पर पोस्ट किया था कि कौन से विषय पर या कौन से करियर कोर्स पर हमें वीडियो बनाना चाहिए, तो 44% से भी ज़्यादा बच्चों ने कहा company secretary की जानकारी चाहिए, company secretary की इन्फो पहले दीजिए। मैं जो बाकी के टॉपिक्स हैं उस पर भी वीडियो जल्द ही लेकर आऊँगा, आपका ऐसे ही सपोर्ट बरकरार रखिएगा। 2000 से भी ज़्यादा विद्यार्थियों ने इस पोल में, अ, जो है अपना, अ, ओपिनियन दिया और उसी के बेसिस पर आज ये वीडियो company secretary यानी cs के कोर्स के बारे में। तो दोस्तों ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद company secretary का कोर्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा फेमस है। कॉमर्स स्टूडेंट्स सीए के बाद cs की ओर ज़्यादा रुख करते हैं और उसी के बारे में आज का ये वीडियो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देगा, आपको समझाएगा कि क्या होता है एग्जैक्टली company secretary का कोर्स, कितनी पढ़ाई करनी पड़ेगी, कौन से कौन से सब्जेक्ट्स हैं, क्या एलिजिबिलिटी है और किस तरीके से आप company secretary की ओर आगे बढ़ सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों जब बात आती है company secretary की तो याद रखिए it is not a typical secretary job. जी हाँ, ये एक टिपिकल, जैसा हमारे दिमाग में एक इमेज बनी हुई है एक सेक्रेटरी की, वैसा जॉब नहीं है। जी हाँ, यहाँ पर दोस्तों आपको लॉ ओरिएंटेड काम करना होता है। The company secretary course is offered by the institute of company secretaries of India, यानी जिस तरह सीए के, के लिए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है आ, आईसीए, उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर icsi यानी institute of company secretaries of India, ये एक संस्था है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो डिस्टेंट लर्निंग कोर्स की तरह cs का कोर्स प्रोवाइड करती है। With the right mix of academic programs and practical training, the program opens up great opportunities in the corporate sectors. यानी दोस्तों कंपनी छोटी हो या बड़ी हो, हर कंपनी को, जो भी लिस्टेड कंपनीज है, private limited, public limited companies, इन सभी को एक company secretary की जरूरत पड़ती है। दोस्तों ये सेक्रेटरी जो है ये आमतौर पर दिखने वाली या दिखने वाले सेक्रेटरी की तरह नहीं होता, ये बहुत ही नॉलेजेबल और इंपॉर्टेंट पर्सन होता है और इसीलिए दोस्तों इसे की मैनेजरियल पर्सनल का दर्जा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और यहीं से इसका महत्व आपको समझ में आ जाएगा। की मैनेजरियल पर्सनल की, अ, जो लिस्ट है उन्हीं में company secretary का भी समावेश किया गया है। यानी बहुत बड़ी कंपनी हो, छोटी कंपनी हो, जो महत्वपूर्ण, अ, पदों पर या महत्वपूर्ण पोजीशंस पर जो लोग होते हैं, जैसे मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी या होल टाइम डायरेक्टर डब्ल्यूटीडी या सीएफओ, या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ, इन सभी के बीच company secretary का भी समावेश होता है। यानी इतना ये इंपॉर्टेंट पोस्ट है और इतनी इंपॉर्टेंट इस कोर्स की है। और इसीलिए मैं कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप अगर सीए को ज़्यादा डिफिकल्ट मानते हैं तो cs की ओर अपना रुख कर सकते हैं और company secretary में आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ कॉर्पोरेट सेक्टर में मिल सकती हैं। दोस्तों, की मैनेजरियल पर्सन इसे कहा जाता है और इन सभी बड़े-बड़े पोजीशन होल्डर्स के बीच company secretary काम करता है और इन्हीं में से एक उसे भी माना जाता है। दोस्तों, there are thousands of sacrifices behind one degree. किसी ने बहुत खूब बात कही है दोस्तों, company secretary का जॉब आसान नहीं है, company secretary की जो पोजीशन है वो आसान नहीं है, इसकी जो पढ़ाई है उसके लिए आपको जी जान से मेहनत करनी होगी और इसीलिए कहा गया है कि सैक्रिफाइसेस बहुत करने होंगे। आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद जब company secretary बनने का सोचते हैं या ये कोर्स करने का सोचते हैं तो आपको ये दृढ़ निश्चय भी करना होगा कि आपको बहुत कुछ पढ़ना है, बहुत कुछ हासिल करना है, आप इवॉल्व होने वाले हैं। यानी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अभी आपके अंदर उतनी मैच्योरिटी तो नहीं है, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे इस कोर्स के दौरान, तो इस कोर्स के दौरान साढ़े तीन चार सालों का जो ये कोर्स का ड्यूरेशन होगा उसमें आप बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत सारा ज्ञान पाएंगे। आपको फुल ऑन डेडिकेशन के साथ, कंप्लीट कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, it is a law related course. सिर्फ एक सेक्रेटरी को फाइलें उठा करके मीटिंग सेटअप करना ही सेक्रेटरी का काम नहीं है। ये लॉ रिलेटेड कोर्स है। इसकी रेप्यूटेशन बहुत ज़रूरी है क्योंकि रेप्यूटेशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि a CS represents a company, एक कंपनी का नेतृत्व करना है दुनिया के सामने, सोसाइटी के सामने, कस्टमर्स के सामने, शेयर होल्डर्स के सामने, और company secretary ही है जिसका रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा मायने रखता है कंपनी के रैपो के लिए, कंपनी के इमेज बिल्ड करने के लिए। दोस्तों, आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में एसपी अगर सब्जेक्ट लिया था तो सेक्रेटरियल प्रैक्टिस इस सब्जेक्ट में आपने लेटर्स पढ़े होंगे और लेटर्स में आपने अनुमान देखा है कि हर लेटर पे नीचे जो स्टैंप और साइन होता है कंपनी के सील के साथ, वो company secretary का होता है। यानी हर जगह पर company secretary रिप्रेजेंट करता है अपनी कंपनी को। दोस्तों, तीन लेवल का ये जो है कोर्स डिजाइन किया गया है, CS फाउंडेशन, CS एग्जीक्यूटिव और cs प्रोफेशनल। पिछले वर्ष ही इसमें नए सिलेबस को एडअप किया गया, नए तौर तरीके डिफाइन किए गए, जिसके जरिए cs फाउंडेशन को अब CSEET कहा जाता है, यानी एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट कहा जाता है। तो ट्वेल्थ के बाद आपको सबसे पहले ये CSEET देनी होती है, ये एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम होती है। उसके बाद आप एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में पहुंचते हैं और फाइनली आपको cs प्रोफेशनल की ओर बढ़ना होता है। तो ये तीन लेवल्स कह लीजिए, तीन स्टेजेस कह लीजिए, ये तीन अलग-अलग स्टेजेस को पार करके आपके हाथ में cs की डिग्री आती है। दोस्तों, एलिजिबिलिटी की बात करें, कौन कर सकता है ये कोर्स, तो after class 12 students applying for company secretary course after 10+2 will have to register for the foundation programme to start with. यानी सबसे पहले अभी अगर आप ट्वेल्थ की एग्जाम देने वाले हैं या वेट कर रहे हैं तो अभी आपको cs फाउंडेशन यानी CSEET जो नया नाम है इसका, उस एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको अप्लाई या रजिस्टर करना होगा।
आप साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं या आर्ट्स से, आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, आप इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए, एंट्रेंस टेस्ट के लिए, एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर ग्रेजुएशन के बाद आप ये करना चाहते हैं तो if candidate seek company secretary course after graduation they can apply straight away for the executive programme. ये एक फर्क है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड वालों को पहले एंट्रेंस टेस्ट देनी होती है, फाउंडेशन प्रोग्राम देना होता है, लेकिन अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हैं तो आप डायरेक्टली एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिए, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम करने के बाद ही आपको प्रोफेशनल यानी फाइनल ईयर के प्रोग्राम के लिए एडमिशन मिलता है। तो एग्जीक्यूटिव वाला प्रोग्राम सबको करना है, जो सेकेंड लेवल का प्रोग्राम है ना, वो सभी को करना होता है। फाइनल प्रोग्राम की बात करें तो candidates who have not pass the executive programme after graduation और those who have not pass the foundation and executive programme after ten plus two will not be allowed to pursue the professional programme. यानी जो आखिरी लेवल है, जैसे मैंने आपको बताया ये तीन लेवल्स हैं, तो अगर आप ट्वेल्थ के बाद दे रहे हैं तो आपको पहले दोनों लेवल क्लियर करने होंगे, फिर ही आप फाइनल पे आ सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन के बाद कर रहे हैं तो आपको एग्जीक्यूटिव पास करना है, उसी के बाद आप प्रोफेशनल पे आ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये एलिजिबिलिटी आप समझ गए होंगे। आप अगर ट्वेल्थ के हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको एंट्रेंस के लिए पहले अप्लाई करना है, एंट्रेंस को क्लियर करते हुए एग्जीक्यूटिव पे पहुंचना है और एग्जीक्यूटिव के बाद आप फाइनल ईयर प्रोग्राम पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों, आप बात करते हैं हर लेवल की डिटेल में और जानते हैं क्या हमें एग्जैक्टली इसमें पढ़ना होगा। सबसे पहले CSEET यानी ये जो एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट है ये 200 मार्क्स की होती है, साल में चार बार कंडक्ट की जाती है। जी हाँ, मई, जुलाई, नवंबर और जनवरी। फिर एक बार दोहरा दूं, मई, जुलाई, नवंबर और जनवरी में ये CSEET 200 marks की एग्जाम कंडक्ट की जाती है। आप किसी भी एक सत्र में इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों, एग्जाम मई, जुलाई, नवंबर और जनवरी में होती है, यानी इसके कई महीनों पहले रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाता है। आप icsi की वेबसाइट पर जाकर के इसके लिए रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं, आप प्रोसीजर देख सकते हैं वहां पे। आपको इन एग्जाम्स में अपीयर करने के लिए कुछ महीनों पहले ही रजिस्टर करके उसकी तैयारी करनी होती है। पढ़ना क्या है दोस्तों, तो याद रखिए CSEET में आपको चार सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, 50 marks each, business communication, legal aptitude and logical reasoning, economics and business environment और करंट अफेयर्स के यहां पर जो है एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होती है। ऑनलाइन पैटर्न से ये एग्जाम अनुमान ली जाती है। एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट 200 मार्क के लिए चार सब्जेक्ट्स। इसके बाद अगर कहानी आगे बढ़ाएं दोस्तों तो सेकेंड लेवल जो है वो है एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम। इसकी एग्जाम दो बार साल में होती है, एक जून अटेम्प्ट और एक दिसंबर अटेम्प्ट। और यहां पर दोस्तों दो मॉड्यूल्स में आपकी पढ़ाई होने वाली है। ये है बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेज cs के कोर्स का, जहां पर कुल मिलाकर के आठ पेपर आपको देने हैं। मॉड्यूल वन में चार और मॉड्यूल टू में भी चार पेपर्स। यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिसमें लॉ ओरिएंटेड और ऑडिट ओरिएंटेड ज़्यादा आपको पढ़ाई करनी है। जैसे आप देख सकते हैं मॉड्यूल वन में जनरल लॉज, फिर company law, setting up business entities and closure, tax laws. तो आपको पूरी तरह से मॉड्यूल वन में एक लॉ समझाया जाता है कंपनी अकाउंट्स क्या है, कंपनी के लॉ क्या है, अलग-अलग एक्ट कौन सी हैं, स्टैट्यूट एक्ट कौन सी है, टैक्स के कायदे कानून क्या हैं, ये सारी जानकारी आपको मॉड्यूल वन में मिलती है। मॉड्यूल टू की बात करें तो यहाँ पर भी वंस अगेन आपके सामने चार पेपर्स हैं, corporate management and accounting, securities laws and capital market. तो यहाँ पर कैपिटल मार्केट की भी आपको जानकारी मिलती है, economics, business and commercial laws, financial and strategic management. तो इस प्रकार से ये सी एस एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम है। अगर आप 12th के बाद करने वाले हैं तो पहले आपको C S E E T clear करना है, फिर आप इस प्रोग्राम के लिए यानी सेकेंड लेवल के लिए रजिस्टर कर पाएंगे। उसके बाद आता है आखिरी लेवल यानी final programme, that is C S professional. 900 marks का ये प्रोग्राम, इसमें तीन मॉड्यूल हैं दोस्तों और इन तीन मॉड्यूल्स में तीन तीन विषय की एग्जाम होती है। आपको ये दिखने में लंबी चौड़ी स्लाइड जरूर लग रही है, लेकिन तीन तीन सब्जेक्ट्स हर मॉड्यूल में आपको पढ़ने हैं। मॉड्यूल वन की बात करें तो यहाँ आप सीखेंगे गवर्नेंस के बारे में, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, कंप्लायंसेस और एथिक्स के बारे में, एक कंपनी को किस तरह से आगे बढ़ना है उसके बारे में, एडवांस टैक्स लॉज, नए टैक्स के कायदे कानून, ड्राफ्टिंग कैसे करना है एक सेक्रेटरी को, प्लीडिंग एंड अपीयरेंसेस वगैरह सब्जेक्ट्स यहाँ पर आपको पढ़ाए जाते हैं। मॉड्यूल टू की बात करें तो वंस अगेन यहाँ पर audit, secretarial audit, compliance management, फिर उसके बाद कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग, इंसॉल्वेंसी यानी वाइंडिंग अप अगर हो रहा है, कंपनी अगर बंटा ढार हो चुकी है, बंद हो रही है तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है। इसके अलावा रिजॉल्यूशन ऑफ कॉर्पोरेट डिस्प्यूट्स, अगर कुछ झगड़े हैं, कुछ डिस्प्यूट्स हैं कंपनीज के बीच या कॉर्पोरेट डिस्प्यूट्स कुछ हैं तो उसके लिए रेमेडीज वगैरह इस सब्जेक्ट में आपको पढ़ाई जाती हैं। मॉड्यूल थ्री के अंदर once again there are three subjects, corporate funding और लिस्टिंग इन स्टॉक एक्सचेंज, यानी आप देखिए जानकारी और नॉलेज का भंडार है। Company secretary का पोस्ट कोई छोटा मोटा पोस्ट नहीं है, सीए के बराबरी का पोस्ट है और इसीलिए अलग अलग चीजों की जानकारी इन सब्जेक्ट्स के माध्यम से मिलती है। मल्टी डिसिप्लिनरी केस स्टडीज और electives, one paper out of eight papers. तो ये जो आपको लंबी लिस्ट दिख रही है यहाँ पे आठ पेपर्स की, इन आठ में से किसी एक पेपर का इलेक्टिव होता है और लॉ एंड प्रैक्टिस के यहाँ पर ओपन बुक एग्जाम भी होती है। तो कुल मिलाकर के ये जो cs प्रोफेशनल है फाइनल, ये 900 मार्क्स का है दोस्तों। तो इस प्रकार दोस्तों company secretary के कोर्स में आपको नॉलेज दुनिया भर का मिलता है, बहुत ज्यादा आपको पढ़ाई करनी है, मजेदार आपका ये कोर्स होता है। कॉमर्स के स्टूडेंट्स अक्सर company secretary के लिए जाते हैं और जाना चाहिए। अगर आपके लिए सीए थोड़ा बहुत डिफिकल्ट आपको लगता है तो company secretary course आप ही के लिए बना हुआ है। इसमें पढ़ना बहुत कुछ है और अगर मेहनत, लगन और हार्डवर्क के साथ अगर कंसिस्टेंसी बनाए रखेंगे तो आप डेफिनेटली company secretary course को आसानी से क्रैक कर लेंगे। दोस्तों company secretary has great demand because he is everywhere. फिर वो स्ट्रैटेजी बनाने में हो, सेक्रेटरियल और लीगल एस्पेक्ट्स में हो, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्सेज को संभालने में हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सेल्स, मार्केटिंग हो या किसी भी कंपनी के रिसर्च एंड डेवलपमेंट या प्रोडक्शन के कामकाज में company secretary हर जगह पर होता है और इसीलिए इस कोर्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप ज़रा भी डबल माइंड हैं तो मैं समझूंगा कि आपको अभी इस डबल माइंडेडनेस को छोड़ देना चाहिए और एक दृढ़ निश्चय करना चाहिए कि हाँ मैं ये कोर्स क्रैक कर सकता हूँ। दोस्तों फीस वगैरह की बात करें तो icsi की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको फीस वगैरह की जानकारी मिलेगी। हालांकि दोस्तों अलग-अलग प्रोग्राम्स की, अलग-अलग लेवल्स की icsi की फीस बहुत ही नॉमिनल होती है, लेकिन अगर आप कोचिंग क्लासेस वगैरह इसके लिए लगाते हैं तो उनकी फ़ीस जो है वो कंपैरेटिवली हाई होती है और वो कोचिंग वगैरह तो आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे आपने सब्जेक्ट्स वगैरह देखे तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई है और अगर आप डेडिकेटेड कोचिंग वगैरह लगाते हैं तो क्रैक करना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि कई अलग-अलग कोचिंग में cs खुद पढ़ाते हैं, जो company secretary हैं, जो सीए वगैरह हैं, जो प्रोफेशनल टीचर्स हैं वो खुद पढ़ाते हैं। और इसीलिए ऐसी कोचिंग लगाइएगा जहां पर आपको पूरा फ़ायदा मिले और अच्छे से पूरे सब्जेक्ट्स का डिटेल नॉलेज मिले, तो आपके लिए क्रैक करना काफ़ी आसान हो जाएगा। कुल मिलाकर के अगर अप्रॉक्स अमाउंट में बताऊं तो 3 से 5 लाख के बीच दोस्तों आप ये company secretary का कोर्स अच्छे कोचिंग से और अच्छी तरीके से कर पाएंगे। icsi के जो, अ, प्रोग्राम्स की फ़ीस है वो अनुमान, अ, 30,000 के आसपास है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। तो ये थी details CS company secretary course के बारे में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आपको मैं इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगा, राजगोर जयेश वी ये आईडी है। दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाइएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट icsi पर भी विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.